Good morning class fifth. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका English one so please open your English one book और इसमें देख लीजिए आज हम क्या कर रहे हैं। हम पढ़ रहे थे lesson number eight the life of a small boy और इसमें आज मैं आपको करवा रही हूँ E part with the help of a dictionary find the meaning of. कुछ वर्ड्स दिए हैं, इनके मीनिंग हमने डिक्शनरी में ढूंढने हैं। फर्स्ट है कोर, देख लीजिए। फर्स्ट है chore, trudge, puzzled, slunk, provoked, steep, reside और सोर। इसे देख लीजिए आप। क्लास फिफ्थ है, सब्जेक्ट इंग्लिश वन है, डेट फिफ्टीन दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी है। The life of a small boy. E with the help of a dictionary find the meaning of chore. Chore का मीनिंग क्या होता है? कोर का मीनिंग होता है घर का काम। प्रोवोक्ड, प्रोवोक्ड का मीनिंग है भड़कना। गुस्सा आता है किसी को तो वो भड़क जाते हैं, तो भड़कना। ट्रच दिया है, ट्रच का मीनिंग है धीरे चलना। स्टीप, स्टीप का मीनिंग है ढाल, जैसे कि स्लोप, स्टीप होता है स्लोप, जहाँ पे ढाल होती है, ढलान होती है, ठीक है। पजल्ड, पजल मतलब होता है उलझन, किसी उलझन में उलझ जाना, हमारा दिमाग पजल्ड हो जाता है, उलझ जाता है किसी बात से। रिसाइड मतलब होता है निवास, जहाँ पे हम लोग रहते हैं। स्लंक लटकना, लटकना, लटकाना किसी चीज़ को। सोर घाव या चोट, ठीक है। ए पार्ट में वोकेबलरी है, तो वोकेबलरी में आपने अपने आप करना है। Complete the following words using E L और एल ई। आपको वर्ड दिए हैं ई एल और एल ई, आपने अपने आप से इसको फिल करना है। जैसे फर्स्ट है एस एम डैश डैश, इसमें क्या आएगा? ई एल आएगा या एल ई आएगा, आप खुद भरेंगे। J E W dash dash, E L आएगा या एल ई आएगा, ठीक है। थर्ड है C Y C dash dash, इसमें ई एल आएगा या एल ई आएगा। फोर्थ है C H A N N dash dash. Fifth है C A N D dash dash. Six है B A R R dash dash, E L आएगा या एल ई आएगा। Seventh D O U B dash dash. Ninth है S A M P dash dash, E L या एल ई, ठीक है। टेंथ है M E D D dash dash, E L या एल ई इसमें आना है, वो आपने अपने आप फिल करना है, ठीक है। तो ये है आपका आज का काम, इसे आप करिए अपनी कॉपी में अच्छी सी हैंड राइटिंग में।